वेवारी में भी कॉंग्रेस द्वारा डीजल पेट्रोल वा रसोई गेश के विरोध में भारत बंद का व्यापक असर दिखा शेत्रे के सभी दुकाने बंद वेकर वेपारियों ने सिच्छा से बंद रखी ब्लावक अदेश विनोत तामरकार, हरेंद्र सिंग, जुगलाल कोल, राजुत तिवारी, जिला पंचैस सदस शरत जुगलाल कोल, अलप संकेख ब्लावक अदेश अबबास खान, युवाविदान सबाद्यक्ष महेंद्र सिंग, अमित, पाशच चिरोंजी लाल, चंचालानी सहीत नेताव कांग्रेस कारे करतागंड सरकार की विरोध में प्रदेशन कर पैट्रोल डिजल के बढ़ते दामों को GST के दैरे में लाने के अपिल की बिखारी से न्यूज एक्सप्रेस केमरा में सलमान खान के साथ विकास चर्मा की रिपोर्ट जैसा कि आप सब लोग को विदित है कि कांग्रेस कमेटी के निर्देशा अनुसार, रसोई गैस, दीजल, पित्रोल की निरंतर कीमतों में लगातार बृद्धी हो रही है जिससे आमजन हमारे बेरोजगार लोगों को बहुत परिशानी का सामना करना पड़ रहा है आज एदी टीकी से कोई ब्योहारी आने को सोचे, नौडिया से ब्योहारी आने को एदी सोचे तो हमारे युवा बिरोजगार लोग ये सोचते हैं कि हम कैसे जा पाएंगे, कैसे हम इतनी महेंगा पित्रोल डलवा पाएंगे डीजल की जहां तक बात है हमारे मानी मुख मंत्री जी खेती को लाप का दंदा बता रहे है और कई बार खेती में पुरुसकार भी मद्दपदे सरकार को मिल चुका है आज हमारा किसान परेशान है कि अपने खेती जुताई बुआई किस तरीके से करे किस तरीके से उखेती करे इतनी महेंगी कहती हो गई है कि आज हमारा किसान इस डीजल का जो इतना निरंतर रेट बढ़ रहा है किस तरीके से अपने डीजल में हो किस तरीके से अपने टेक्टर में हो डीजल डलवाए किस तरीके से अपना सहीत रो जो डीजल से चलते हैं किस तरीके से उखेती करें यह आज हमारे किसानों के सामने भी बड़ी बहुत बड़ा बहुत मुश्किल का काम है और निरंतर जो डीजल और रसोई गैस और पिक्ट्रोल में जो पिद्दी की जा रही है इसके खिलाब हम सब कांग्रेस के लोग इसका विरोथ करते हैं और इसकी महगाई कम की जाए जिससे हमारे विरोजगार यूकों को, किसानों को और सब लोगो को इसका राद मिल पाए जहां तक रसोई गैस की बात है तो कांग्रेस के जवाने में यही रसोई गैस 400 रुपए में प्रती सलेंडर मिलता था आज 800 यह 900 रुपए के हिसाब से प्रती सलेंडर मिल रहा है उज्जोलाय उजनाय से जितने भी गैस रहती है